नमो नरायन जी, नमो नरायन जी, मैं डॉक्टर नारायन आचारिय habits चंडिगर से दोस्तों मैं बात करूंगा मारकेश ग्रहों के उपर. और मारकेश ग्रहों के उपर दोस्तो इतना बड़ा भय बन जाता है जब पता चलता है कि मारकेश की दशा लग गई है आपकी तो मृत्यू हो सकती है जब ये कहा जाए जोतिश के द्वारा कि मारकेश ग्रह आ गया सब कुछ खतम हो जाएगा दोस्तो मारकेश क्या है आज हम इस पर बात करेंगे और मारकेश की सच्चाई आपके सामने रखेंगे पुंडली में साउथ इंडियन एस्ट्रोलोजी जो भारत से दक्षिन भारत की जोतिश और नौर्थ इंडियन यानि की उत्तर भारतिय जोतिश में भी बहुत ज़्याद और बार्वे को भी माना जाता है हलांकी 23, 33, 67, 80 और 12 यह दोस्तो जो भाव है जोतिश में वो मारक भाव कहलाएंगे लेकिन दोस्तो मारकेश की दशा दोस्तो महादशा आती है अंत्रदशा और परतियंत्रदशा उन दशाओं का मतलब अलग रहेगा कुछ ने कुछ लेकि अब कुणली कहती है जोतिश का जो मेरा अभी तरका अनुभाव रहा है सेकिंड भाव यानि दूसरा भाव जनम लगन कुणली में दूसरा भाव और जो सात्मा भाव जब दोनों के ग्रह राशी परिवर्तन कर लें यानि सब्तम भाव का कारक सब्तम भाव का मालिक सब्तम मारकेश की दर्शा ज़रूरी नहीं है कि मृत्यूरी देगी वह आपको विबार कर सकती है मारकेश में देखिएंगे कई प्रकार के मारकेश हैं मारकेश यानि संतान की तरफ से कस्ट होना अब एक बच्चे ने अपने पिता को तू कहके बोल दिया अपने पिता को जब तू कहा तो पिता के लिए तो दोस्तो मरन मृत्यू के समान हो गया जब एक बेटा अपने पिता को तू कहके बोले या गंदी लेग्मेंस बे बात करें पिता का जब सम्मान अगर खतम कर दे इसका मतलब पिता के लिए वो मारकेश के बराबर माना जाएगा अब एक गुरू को यदि शिश्य कह दे तू कह दे गुरू को आपने मुझे कौन सा ग्यान दिया एक गुरू ने एक पने शिश्य को इतना ग्यान दिया और वो गुरू की अगर तोहिन कर दे शिश्य तो गुरू के लिए दोस्तो वो मारकेश बन जाएगा मारक वाला समय बन जाएगा मारकेश की दृष्टी यही कहलाती है दोस्तो इसी प्रकार से दोस्तों जब पतनी को पता चलता है कि पती गल्थ रस्ते पे चल पड़ा प्रिवार की कोई चिंता नहीर पतनी को जब एकदम शौक लगे तो हो सकता है दोस्तों ये भी एक मारकेश का तुलना में गिना जाएगा आपको छोटी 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 रोग आदी व्यादी जरा पीड़ा जो छोटी छोटी बिमारियां खांसी जुकाम जो छोटी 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 रोग आ जाते हैं को टीबी होगी एक साल के लिए बिमार होगी को दूसरी बिमारी होगी को तीसरी होगी जिस प्रकार के ग्रोहों की पावर होगी वैसी ही मारकेश की दशा कहलाएगी. मारकेश से ज़्यादा ड़ने के जूट नहीं कि मारकेश आ गया तो द्वित्य भाव की दशा आ गई तो वो खराब ही करेगी. ऐसा नहीं है दोस्तों इसमें भी पॉइंट है कि उस ग्रह की डिगरी कितनी उस ग्रह की पावर कितनी है अगर इन सारे चीज़ों को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मारकेश आपके लिए मारक नहीं होगा वो बिलकुल ठीक रहेगा तो आप इस सबसे ज़्यादा जब मार्केश की बात आती है तो बहुत सारे लोग बहुत बड़े-बड़े यग अनुस्टान बता देते हैं कि पूर्ण मार्केश आ गया लेकिन आंशिक मार्केश में चिंता की बात नहीं होती आंशिक मार्केश पूर्ण मार्केश बहुत ज़्यादा फ दशा जीवन में कभी आती है, किसी भी पड़ाओ में, किसी भी उमर में आती है, तो उस समय आपने शिव पूजा करनी है, गरीब लोगों को जो आपके मजदूर लोग है, उनको आपने जरूर जो है, खाना खिलाना होता है, महनतकष इंसान को, बिखारियों को नहीं, एक एपिसोड हमने बनाया आपके लिए कि मारकेश की दशाओं से ताकि आप घबराएं ना और आपको एक सही रास्ते में सही उपाई मिल जाए तो दोस्तों यदि आप मुझसे जुनना चाहते हैं जानकारी और ज्यादा जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप मुझे कर सकते हैं तो दोस्तों आप टीवी चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जो हमारे नए नए एपिसोड हैं प्रति दिन जो आपको नहीं जान करें देते हैं से आप और लोगों को भी शेर किया करें नारायन जी को आगया दीजिए दोस्तों फिर एक नए खास विशे के साथ दोबारा से जल्द हाजिर होता हूं नमो नारायन जी मित्रों नमो नारायन जी नमो नारायन जी